हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 10 की हिंदी की बुक से उत्साह और अट नहीं रही है के प्रश्न उत्तर। तो चलिए प्रश्न उत्तर को शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न है, कवि बादल से फुहार रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए कहता है क्यों? कवि यहाँ पर बादल से फुहार के लिए नहीं, रिमझिम के लिए नहीं, बरसने के लिए नहीं, बल्कि उसकी जगह पर गरजने के लिए कहते हैं। तो इसका क्यों वो ऐसा कहते हैं? तो इसका आंसर है, निराला जी क्रांतिकारी कवि थे, वे समाज में बदलाव लाना चाहते थे, इसलिए जनता में चेतना जागृत करने के लिए, चेतना मीन्स किसी भी चीज़ों को समझने और उसका मूल्यांकन करने की शक्ति को जगाने के लिए और जोश जगाने के लिए कवि बादल से फुहार, रिमझिम या बरसने के लिए ना कहकर गरजने के लिए कहा है। गरजना शब्द क्रांति, बदलाव, विरोध दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है? कविता का नाम उत्साह क्यों रखा गया है? इसकी हेडिंग उत्साह क्यों रखी गई है? तो इसका आंसर है, कवि ने गीत में बादलों के माध्यम से, बादलों के थ्रू लोगों में उत्साह का सृजन करने को कहा है। उत्साह का सृजन, सृजन मीन्स होता है क्रिएशन, यानी उत्पत्ति, उत्पन्न करना, जन्म देना। वह लोगों को क्रांति लाने के लिए उत्साहित करना चाहते हैं, इसलिए कविता का शीर्षक उत्साह रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है? इसका आंसर है, कविता में बादल निम्नलिखित अर्थों की ओर संकेत करता है, निम्नलिखित मीनिंग्स की ओर संकेत करता है, जिसमें सबसे पहला है पानी बरसाकर सबकी प्यास बुझाता है और सुखी सुखी बनाता है। यानी जो बादल होता है वो उससे फिर पानी बरसती है और फिर सबकी प्यास बुझती है और सभी सुखी होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, गर्जन कर क्रांतिकारी चेतना जागृत करता है। गर्जन मीन्स जो बादल गरजते हैं उसी को लेखक कहते हैं कि जब बादल गर्जन करता है, गरजता है, तो वो क्रांतिकारी चेतना पैदा करता है। नेक्स्ट पॉइंट है, नव निर्माण कर नव जीवन प्रदान करता है, यानी नई निर्माण कर वो नई ज़िंदगी प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्दों का ऐसा प्रयोग जिससे कविता के किसी खास भाव या दृश्य में ध्वनियात्मक प्रभाव पैदा हो, नाद सौंदर्य कहलाता है। उत्साह कविता में ऐसे कौन से शब्द हैं जिनमें नाद सौंदर्य मौजूद है, छांट कर लिखें। इसका आंसर है, कविता की इन पंक्तियों में नाद सौंदर्य मौजूद है। कौन कौन सी पंक्तियों में नाद सौंदर्य मौजूद है, यहाँ पर लिखा है। सबसे पहला है, घेर घेर घोर गगन धाराधर ओ। दूसरा है, ललित ललित काले घुंघराले बाल कल्पना कैसे पाले। तीसरा है, विद्युत छवि उर्मे। और चौथा है, विकल विकल उन्मन थे उन्मन।
अब हम लोग question answer देखेंगे, अट नहीं रही है। तो इसका सबसे पहला क्वेश्चन है, छायावाद की एक खास विशेषता है अंतर मन के भावों का, यानी हमारे मन के अंदर के जो भाव होते हैं, इमोशन होते हैं, उसका बाहर की दुनिया से सामंजस्य बिठाना यानी कि बैलेंस करना। कविता की किन पंक्तियों को पढ़कर ये धारणा पुष्ट होती है, लिखिए। इसका आंसर है, कविता के निम्नलिखित पंक्तियों को पढ़कर ये धारणा पुष्ट होती है कि प्रस्तुत कविता में अंतर मन के भावों का बाहर की दुनिया से सामंजस्य बिठाया गया है। तो यहाँ पर आंसर लिखा है कि कविता की जो पंक्तियाँ हैं उन्हें पढ़कर ये जो धारणा है वो पुष्ट होती है। पुष्ट मीन्स पक्की होती है कि जो प्रस्तुत कविता है, जो कविता दिया गया है उसमें अंतर्मन यानी अपने मन के भावों का, उसके इमोशन का बाहर की दुनिया से बैलेंस बिठाया गया है। यहाँ पर वो लाइन है, आभा फागुन की तन सट नहीं रही है, उड़ने को नभ में पर पर कर देते हो, आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि की आंख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है? इसका आंसर है, कवि की आंख फागुन की सुंदरता से इसलिए हट नहीं रही है क्योंकि इस महीने में प्रकृति का सौंदर्य अत्यंत मनमोहक होता है। जो नेचर होते हैं उनकी जो खूबसूरती होती है वो बहुत ही ज़्यादा मनमोहक होता है, अट्रैक्टिव होती है। पेड़ों पर हरी और लाल पत्तियां लटक रहे हैं, चारों ओर फैली हरियाली और खिले रंग बिरंगे फूल अपने सुगंध से मुग्ध कर देते हैं। तो जो फागुन का महीना होता है उसमें पेड़ों पर हरी और लाल कलर की पत्तियां होती हैं, चारों ओर हरियाली फैली हुई होती है और बहुत सारे रंग बिरंगे फूल होते हैं जो अपनी खुशबू से मुग्ध कर देते हैं। प्रकृति का नया रंग और सुगंध जीवन में नई ऊर्जा का संसार संचार करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्तुत कविता में कवि ने प्रकृति की व्यापकता का वर्णन किन रूपों में किया है? इसका आंसर है, प्रस्तुत कविता में कवि ने प्रकृति की व्यापकता का वर्णन निम्नलिखित रूपों में किया है। पहला पॉइंट है, पेड़ पौधे नए पत्ते पाकर खिलखिला रहे हैं। दूसरा पॉइंट है, फूलों की खुशबू वातावरण को सुगंधित कर रही है यानी खुशबूदार कर रही है। डालियाँ कहीं हरी तो कहीं लाल पत्तियों से भर जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, बाग बगीचों में चारों ओर हरियाली छा गई है। कवि को प्रकृति के सौंदर्य से हाँ आंख हटाना मुश्किल लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है? यानी फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी के जो सीज़न होते हैं वो अलग होते हैं? तो इसका आंसर है, फागुन की फागुन में प्रकृति की शोभा अपने चरम पर होती है, यानी जो खूबसूरती होती है फागुन की वो बहुत ही ज़्यादा होती है। पेड़ पौधे नए पत्तों, फल और फूलों से लद जाते हैं, हवा सुगंधित हो उठती है, खुशबू से भर जाती है, आकाश साफ स्वच्छ होता है, साफ आकाश होती है।
पक्षियों के समूह यानी उसके ग्रुप आकाश में विहार करते दिखाई देते हैं, यानी कि इधर से उधर घूमते दिखाई देते हैं। बाग बगीचों और पक्षियों में उल्लास भर जाता है। इस तरह फागुन का सौंदर्य बाकी ऋतुओं से भिन्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन कविताओं के आधार पर निराला की काव्य शिल्प की विशेषताएं बताएं। इसका आंसर है, महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी छायावाद के प्रमुख कवि माने जाते हैं। उनके काव्य शिल्प की विशेषताएं हैं। तो पहली विशेषता है, दोनों कविताओं में यानी कि उत्साह और अट नहीं रही है, इन दोनों कविताओं में प्रकृति चित्रण द्वारा यानी कि नेचर की खूबसूरती के द्वारा मन के भावों को प्रकट किया गया है। यानी नेचर की खूबसूरती से ही जो मन के विचार होते हैं, उन भाव होते हैं, इमोशन होते हैं, उन्हें प्रकट किया गया है। नेक्स्ट है, मानवीकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है। पहली कविता में कवि बादल को गरज गरज कर बरसने को कह रहे हैं, तो दूसरी कविता में कवि फागुन से बात करते हैं। नेक्स्ट है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो। नेक्स्ट है, कविताओं में तत्सम शब्दों का प्रयोग उचित मात्रा में किया गया है। नेक्स्ट है, गीत शैली का प्रयोग हुआ है, लयबद्धता साफ दिखती है। नेक्स्ट है, अनुप्रास, रूपक, यमक, उपमा आदि अलंकारों का प्रयोग अच्छे तरीके से किया गया है। तो ये थे उत्साह और अट नहीं रही है कि question answer. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.